इस वक्त की बड़ी ख़बर रुस और यूखरेन युद्ध के लिए रुस के साहत ओने वाली बादचीत के लिए यूखरेन का प्रजीन हंदि मंदल इस्तांबूल पहुच चुका है तुर्की के इस्तांबुल में दोनों देशों के बीच बाचीत होनी है तुर्की में आज दोनों देशों के बीच होने वाली बाचीत पर पूरी दुनिया की नजर भी है माना जा रहा है कि इस बाचीत से शांती का कोई रास्ता निकल सकता है क्योंकि युक्रेन ने सरेंडर के संकेत दिये है युक्रेन की और से कहा गया है कि उनकी प्रात्विक्ता युद्ध विराम है रूस और युक्रेन के बीच 34 में 34 दिनों से जंग चल रही है रूसी सेना ने युक्रेन के कई शहरों का जबरदस तबाही मचा दिये लेकिन कीप पर कबजा करने में रूस अभी तक कामियाब नहीं हो पाया इस मीच जेलिंस्की ने संकेत दिये हैं कि वो युद्ध से पीछे आट सकते हैं रूस की बात हैं और शर्ते मान सकते हैं